Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो, देखते हैं कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं, वो कैसा फील कर रहे हैं। सबसे पहले हमारे पास है द वर्ल्ड। सो हो सकता है कि आप लोगों के दरमियान लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन है या इस वक्त आप लोगों के दरमियान इमोशनल डिस्टेंस आया हुआ है। लेट्स सी आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स, स्पिरिट, उनकी करंट फीलिंग्स और थॉट्स क्या हैं। सो मे बी यहाँ पर कोई एंडिंग हुई है और कोई साइकिल कंप्लीट हुआ है, कोई नया साइकिल शुरू होने का इंडिकेशन हो सकता है या ये आपके पार्टनर के साथ। नंबर ट्वेंटी वन किसी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, किसी की एज हो सकती है ट्वेंटी वन। सो हमारे पास आ गया है सेवन ऑफ पेंटिकल्स। कोई प्रेग्नेंट हो सकता है, कलर ग्रीन किसी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, नंबर सेवन किसी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। फिर हमारे पास द हेरोफेंट हो सकता है। इसी तरह आप में से किसी के कोई गुरु हैं जिनसे आप राब्ता कर रहे हैं। हो सकता है कि आपके पर्सन के कोई गुरु हैं, कोई उनकी ज़िंदगी में कोई स्पिरिचुअल पर्सनालिटी है जिनसे वो राब्ता कर रहे हैं और जिनसे वो कह रहे हैं कि मुझे गाइड कीजिए। बिल्कुल यहाँ पर इस इमेज में हमें यही नज़र आ रहा है। तो हो सकता है कि आपके पर्सन किसी से गाइडेंस ले रहे हैं इस कनेक्शन को लेकर, किसी के पास जा रहे हैं। इस पे है judgement. So this is a very beautiful judgement card. I feel कि ये सेल्फ डिस्कवरी, लाइट की तरफ आने वाला कार्ड है। इसके अंदर इसका मीनिंग बहुत डिफरेंट है इस डेक में जो हम इमेज देख रहे हैं कि ये लाइट है, ये हैप्पीनेस है। यानी फूल देखें एक ऐसी जगह पर आ, खिल रहे हैं जहाँ पर कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता है। सो दिस इज़ समथिंग के डार्कनेस में किसी ने लाइट ढूंढ ली है, किसी ने पॉजिटिविटी ढूंढ ली है। आई रियली फील कि मे बी आप लोग खो चुके थे, होप खो चुके थे इस कनेक्शन को लेकर या आपके पर, पर्सन, और फिर जब वो अपने किसी गुरु से उन्होंने राब्ता किया और उन्होंने पूछा तो उनको बड़ी होप मिली, बड़ी लाइट की तरफ वो आए, बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली ग्रो किया। मुझे लगता है जैसे आपके पर्सन की स्पिरिचुअल ग्रोथ की जर्नी है, वो ग्रो कर रहे हैं आजकल। वो या तो किसी को सोशल मीडिया पर फॉलो कर रहे हैं, किसी को उन्होंने अपना मेंटोर बनाया हुआ है सोशल मीडिया पर और उनको देख देख कर वो काफ़ी ग्रो कर रहे हैं, लर्न कर रहे हैं और इसी वजह से वो इस कनेक्शन के बारे में भी पॉजिटिवली सोच रहे हैं। वेरी इंटरेस्टिंग मैसेज। हो सकता है आपने भी किसी को बनाया हो mentor. Next we have nine of pentacles.
I don't know ये फोकस क्यों नहीं कर रहा है। सो नाइन ऑफ पेंटिकल्स हमारे पास आया है, seven of pentacles. I do feel कि आपके पर्सन मेहनत करना चाहते हैं, आ, मेहनत आ, कर रहे हैं, कुछ गोल्स हैं जो वो अचीव करना चाहते हैं। Nine of pentacles traditional tarot में हमें ये बताता है। इसमें भी नज़र आ रहा है कि जैसे एक इंसान फ्रूट तोड़ रहा है, हार्वेस्ट का टाइम है, राइट, अचीवमेंट्स हो रही हैं। I feel uh, आपके पर्सन ने कहीं पर इन्वेस्ट किया था, वहाँ से उनको फ़ायदा आना शुरू हो गया है। इसका ये मतलब भी हो सकता है। एक कार्ड हम और लेंगे, सिर्फ एक कार्ड, स्पिरिट। सो ये इंसान बेसिकली मुझे जो फील हो रहा है थ्रू आउट इस रीडिंग में, सेवन ऑफ सोर्ड्स। ओके, अब इसके ऊपर जो इमेज है बड़ा ही डिफरेंट है कि जैसे कोई है जिसकी बुरी नज़र है मे बी आप लोगों के कनेक्शन पर, क्योंकि देखिए ना ये कपल है और ये मुझे फिगर अच्छा नहीं लग रहा है, इसकी बुरी नज़र है इस कपल के ऊपर। हो सकता है आप लोग शादीशुदा हैं और कुछ लोग आप दोनों के दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करवा रहे हैं। बॉटम ऑफ द डेक पर हमारे पास किंग ऑफ चैलिसेस है जो कि है king of cups, which means कि ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं, जेन्युइनली आपसे प्यार करते हैं। सो, कोई जितनी भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करवाने की कोशिश करे, ये इंसान आपसे प्यार करते रहेंगे। बट uh, थोड़ा सा अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट करें, किसी से ज़्यादा शेयर मत करें। सो, आपके पर्सन की ओवरऑल जो फीलिंग्स और थॉट्स हमने देखी हैं, वो किसी से आजकल बातचीत कर रहे हैं, किसी से मशवरे कर रहे हैं इस कनेक्शन को लेकर, कामयाबी को लेकर, क्योंकि ये इंसान सक्सेसफुल होना चाहते हैं, इस कनेक्शन को सक्सेसफुल बनाना चाहते हैं। और आजकल उन्होंने या तो इंटरनेट पर किसी को अपना मेंटोर बनाया हुआ है या फिज़िकली वो किसी से मिलने जाते हैं टाइम टू टाइम और उनसे गाइडेंस लेते हैं कनेक्शन के बारे में और ज़िंदगी में कामयाबी के टिप्स लेते हैं। कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी आपके पर्सन की मुझे नज़र आ रही है। सो, ये आप लोगों की quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.